तो भैया फाइनली वही घटना हो गई है जिसका मुझे पूरा अंदेशा था कि आज नहीं तो कल ये तो होना ही है। जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बीबीसी डॉक्यूमेंट्री के बारे में जो कि रिलीज हुई है ब्रिटेन से बीबीसी के द्वारा, लेकिन उसको भारत में बैन कर दिया गया है। यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद में वहां पर उसकी स्क्रीनिंग भी रखी गई थी, लोगों को दिखाया गया था। जेएनयू में हालांकि इसकी इसी प्रकार की स्क्रीनिंग होनी थी, लेकिन विश्वविद्यालय की तरफ से एक आदेश जारी कर दिया गया था कि भैया इसी प्रकार की कोई घटना को अंजाम ना दिया जाए, वरना इससे लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ सकता है कैंपस के अंदर में। लेकिन अब जेएनयू से एक बार फिर से तालियां पीटने की आवाज़ें आई हैं कि भैया ये डॉक्यूमेंट्री आखिर हम लोग क्यों नहीं देखते। दिल्ली की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी मतलब कि जेएनयू में मंगलवार की देर शाम वामपंथी छात्रों का शुरू किया हुआ बखेड़ा देर रात तक चलता रहा। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद पर आरोप और दिल्ली पुलिस की शिकायत देने के साथ इस पर विराम लग गया। इस बार भले बवाल की वजह बीबीसी की प्रोपेगेंडा डॉक्यूमेंट्री की स्क्रीनिंग रही हो, लेकिन इसके पीछे के चेहरे और आरोप वही पुराने। यूनिवर्सिटी प्रशासन के निर्देशों की अनदेखी कर पहले जेएनयू छात्र संघ अध्यक्ष आइशी घोष प्रोपेगेंडा यूनिवर्सिटी की स्क्रीनिंग को लेकर अड़ी, फिर एबीवीपी पर स्क्रीनिंग देख रहे छात्रों पर पत्थरबाजी का आरोप लगाया गया। कैंपस में हंगामे के बाद वामपंथी छात्रों ने वसंत कुंज पुलिस थाने तक मार्च किया, पुलिस को शिकायत दी। दिल्ली पुलिस ने कहा कि फिलहाल कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुई है, मामले की जो जांच है वो जारी। उल्लेखनीय है कि 2020 में भी वो जनवरी का ही महीना था जब वामपंथी छात्रों ने जेएनयू में हंगामा किया था। सर्वर रूम ठप्प कर लोगों को बंधक बनाया गया था, संपत्ति को नुकसान पहुंचाया गया था और तब भी इस बवाल का चेहरा यही आइशी घोष थी। उस समय भी एबीवीपी पर इसी तरह के आरोप लगाए गए थे और इस बार भी जेएनएसयू की जिस डॉक्यूमेंट्री की स्क्रीनिंग को लेकर अड़ा हुआ था उस पर सरकार ऑलरेडी बैन लगा चुकी है। जेएनयू प्रशासन ने शांति और सद्भाव भंग होने की आशंका जताते हुए स्क्रीनिंग पर रोक लगा दी थी। यह भी कहा था कि विश्वविद्यालय प्रशासन ने इसकी अनुमति नहीं दी है। बावजूद मंगलवार की देर शाम यूनिवर्सिटी का माहौल बिगाड़ने की कोशिश वामपंथी छात्रों ने करी। पहले उन्होंने बिजली सप्लाई बंद करने का आरोप लगाते हुए नारेबाजी करी और फिर पत्थरबाजी के आरोप लगाते हुए बवाल खड़ा करने की भी कोशिश करी। पत्रकार राहुल सिसोदिया ने एक वीडियो शेयर किया जिसमें आइशी घोष को कहते सुना जा सकता है कि वे एक स्क्रीन को बंद करेंगे, हम हजार स्क्रीन उनके सामने खोल कर रख देंगे। वो एक व्यूअरशिप बंद करेंगे, हम लाखों व्यूअरशिप उनको देंगे। वो जेएनएसयू के विरोध करने का तरीका है। अगर पुलिस में दम है, बीजेपी के लठबाज के पास दम है तो आए यहां और स्क्रीनिंग बंद करके दिखाए। इसके बाद वो सभी से क्यूआर कोड स्कैन करने, प्रोपेगेंडा डॉक्यूमेंट्री को देखने के लिए कहती है। मंगलवार देर रात पुलिस स्टेशन के बाहर आइशी घोष ने पत्रकारों से कहा कि हमने शिकायत दर्ज करवाई है, पुलिस ने हमें घटना की जांच का आश्वासन दिया है, हमने इसमें शामिल सभी व्यक्तियों के नाम और विवरण दिए हैं। फिलहाल हम विरोध प्रदर्शन वापस ले रहे हैं, हम जेएनयू प्रॉक्टर कार्यालय में भी शिकायत दर्ज कराएंगे। इससे पहले हैदराबाद यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन और मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन ने इस प्रोपेगेंडा डॉक्यूमेंट्री की स्क्रीनिंग करी थी। इस स्क्रीनिंग में दोनों इस्लामी छात्र संगठनों के 50 से ज्यादा छात्र मौजूद थे।
एबीवीपी ने विश्वविद्यालय प्रबंधन से इसकी शिकायत करते हुए आयोजन कराने वालों पर कार्रवाई की मांग करी थी। एबीवीपी के अनुसार बिना अनुमति के यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर स्क्रीनिंग करी गई थी। दरअसल इस डॉक्यूमेंट्री में बीबीसी ने दंगों का दोष वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर डालने की कोशिश करी है। यही नहीं, उनकी छवि इस्लाम विरोधी भी दिखाने की कोशिश करी गई है। दो पार्ट में बनाई गई बीबीसी की सीरीज में प्रधानमंत्री मोदी और भारत के मुस्लिमों के बीच तनाव की बात कही गई। बीबीसी ने मोदी सरकार के देश के मुस्लिमों के प्रति रवैये, कथित विवादित नीतियां, कश्मीर के विशेष दर्जे को खत्म करने और नागरिकता कानून को लेकर भी सवाल उठाए। बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर सरकार ने सख्त रुख अपनाया है। सरकार के आदेश के बाद ट्विटर और यूट्यूब से डॉक्यूमेंट्री से संबंधित लिंक हटाए जा रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक यूट्यूब वीडियो लिंक वाले 50 से ज्यादा ट्वीट्स को ब्लॉक किया गया है। आईटी नियम 2021 के तहत इमरजेंसी शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए सरकार ने यह कार्रवाई करी, लेकिन उसके बावजूद भी देश में कई लोगों को इस प्रकार की इल्ली हो रही है कि भाई कैसे भी करके डॉक्यूमेंट्री देखनी है, और ऑब्वियस सी बात है उनके पास उनका इसके लिए अपना एक खुद का एक एजेंडा है। इसके ऊपर मैंने भी एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है जिसमें कि साफ तौर पर समझ में आता है कि क्यों वामपंथी और लिबरल गिरोह इस वीडियो, इस डॉक्यूमेंट्री को इतना ज़्यादा पुश करने में लगा हुआ है। कितना बड़ा योगदान हमारे देश के लिबरल्स ने बीबीसी की इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने में दिया है, साफ तौर पर उस वीडियो में मैंने एक्सपोज किया है। चाहे तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। फिलहाल के लिए मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।